Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacotherapeutics का चैप्टर नंबर वन का लेक्चर नंबर सिक्स, जो कि लास्ट लेक्चर है इस चैप्टर का, है ना। स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट गाइडलाइंस, है ना। ट्रीटमेंट के लिए कुछ गाइडलाइन बनाई गई है और जो कि स्टैंडर्ड है, यानी कुछ ऐसी गाइडलाइन दी जाती है या ऐसी गाइडलाइन बनाई जाती है और उस गाइडलाइन को सभी प्रैक्टिशनर्स को, यानी कि हेल्थ केयर जो प्रोफेशनल्स होते हैं उनको फॉलो करना होता है। उससे होता क्या है, पेशेंट का भला होता है। भला इन द सेंस, हर पहले बता चुका हम लोग सारा काम जो है किसके ओरिएंटेड रहता है, हमारा पेशेंट के ओरिएंटेड रहता है, मतलब सबसे बेस्ट क्वालिटी केयर पेशेंट को मिल सके। तो आओ देखें क्या है कि स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट गाइडलाइन, जैसे पहले बता चुका हूं, यहां पे हम कुछ ऐसा गाइडलाइन स्टैंडर्ड सेट करते हैं जिसको फॉलो करने से क्या होगा, ट्रीटमेंट पेशेंट को बेस्ट केयर या बेस्ट केयर मिल पाएगी एक पेशेंट को। तो क्या बोल रहा है ये, आओ समझते हैं। कह रहा है इंट्रोडक्शन में क्या बात कर रहा है ये, the standard treatment guidelines are prepared as a tool, है ना, एक टूल, औजार की तरह इसे प्रिपेयर किया जाता है। एक औजार होता है, औजार का इस्तेमाल क्या होता है, चीजों को आसान बनाना, है ना। तो ये एक टूल की तरह होता है to assist and guide doctor, ये असिस्ट करेगा, गाइड करता है डॉक्टर को, फार्मासिस्ट को, डिस्पेंसर्स जो डिस्पेंसरी का काम कर रहे हैं, and other health care staff, जो दूसरा हेल्थ केयर स्टाफ है उनकी हेल्प के लिए होता है ये। Who prescribe at primary care facility, जो कि प्रिस्क्राइब करते हैं प्राइमरी हेल्थ केयर फैसिलिटीज में, है ना। देखा होगा मोहल्ला क्लिनिक वगैरह में फार्मासिस्ट वगैरह रहते हैं, नर्सेस होती हैं, वो क्या करती हैं, प्रिस्क्राइब करके काम कर रही हैं। In providing quality care to patient, ठीक है ना, यानी कि प्रिस्क्राइब करना तो ये नहीं दवाइयां प्रिस्क्राइब करनी है, हर एक चीज, कैसे रहना है, क्या खाना है, सारी चीजें इंक्लूड होती हैं उस प्रिस्क्रिप्शन के अंदर। तो ये एक्चुअली इन लोगों के लिए होता है। तो गाइडलाइन है क्या, गाइडलाइन एक लिस्ट है, द प्रीफर्ड ट्रीटमेंट, कि आप ट्रीटमेंट कैसे देंगे किसी खास बीमारी का, उसकी एक लिस्ट है। उस लिस्ट में तरीका लिखा हुआ कि इस तरीके को फॉलो करेंगे तो हमको बेस्ट रिजल्ट मिलने वाला है। फॉर कॉमन हेल्थ प्रॉब्लम, है ना, एक लिस्ट होती है प्रीफर्ड ट्रीटमेंट, कौन सा सबसे अच्छा बेस्ट ट्रीटमेंट है कॉमन हेल्थ प्रॉब्लम के लिए, experienced by people in the health system, क्योंकि हेल्थ सिस्टम में रहते हुए कुछ लोगों ने जिनको क्या किया है, एक्सपीरियंस किया हुआ है। The guidelines are designed to be used as a guide, है ना, एक गाइड की तरह हम इसको यूज करते हैं टू ट्रीटमेंट चॉइसेस। जो हमारे पास चॉइसेस होती हैं बहुत सारी, उसमें से बेस्ट चॉइस हमें चूज करनी होती है, तो एक गाइड की तरह हेल्प करता है। And as a reference book, ये रेफरेंस बुक भी होता है कि मेरे पास किसी बीमारी के लिए चार तरह के ट्रीटमेंट अवेलेबल है, तो बेस्ट ट्रीटमेंट कौन सा होगा, ये हेल्प करेगा। To help in the overall management of patient and are meant for, मतलब हेल्प करता है पूरे ओवरऑल पेशेंट के मैनेजमेंट में, and meant for use at all level within the health system, both public and private. सारे लेवल आप कहीं पे चले जाओ, हर एक लेवल पे ये काम करता है, चाहे पब्लिक सेक्टर हो चाहे प्राइवेट सेक्टर हो। डेफिनेशन की बात करें, standard treatment guideline has been defined as a systematically developed, स्टेटमेंट, एक सिस्टमेटिकली डेवलप की हुई स्टेटमेंट, सिस्टमेटिकली मतलब एक तरीके से, कायदे से। अभी हम देखेंगे कि किस तरीके से गाइडलाइन तैयार की जाती है, पूरा सिस्टम बना हुआ है इसका, ठीक है ना। Design to assist practitioners and patient, ये बनी हुई है किसको असिस्ट करने के लिए, प्रैक्टिशनर को और पेशेंट को, in making decisions about appropriate health care, ताकि अप्रोप्रिएट हेल्थ केयर, एक हेल्थ के लिए बेस्ट डिसीजन लिया जा सके फॉर स्पेसिफिक क्लिनिकल सर्कमस्टांसेस। जो क्लिनिकल के सर्कमस्टांसेस है, मतलब पेशेंट के साथ जो हालात हैं, एक बीमारी है उसके बाद और कोई बीमारी है, तो उन सब चीजों को देखते हुए बेस्ट डिसीजन कौन सा होगा उसमें हेल्प करता है। तो ओवरऑल कहीं ना कहीं बात हमको समझ में आ रही है, घूम फिर के एक ही बात है, बेस्ट ट्रीटमेंट कौन सा है। चार चीजें अवेलेबल है, ठीक है, चार एंटीबायोटिक अवेलेबल है, चार तरीके से हम किसी को ठीक कर सकते हैं, तो बेस्ट तरीका कौन सा है वो यहाँ पर हमको मिल जाता है। एडवांटेज क्या है इसका? एडवांटेज सबके लिए अलग अलग है। पेशेंट की बात करें तो कंसिस्टेंसी अमंग प्रिस्क्राइबर्स, यानी कि जो डॉक्टर्स होते हैं वो एक अपनी कंसिस्टेंसी, मतलब जो लिखा हुआ उसी के हिसाब से चलते हैं, कुछ नया नहीं करेंगे, कुछ अलग सा नहीं करेंगे, जिससे क्या है प्रिस्क्रिप्शन में एक निरंतरता रहती है, कंफ्यूजन में कमी आती है ना। अब प्रिस्क्राइबर को पता है कि हाँ ये ट्रीटमेंट बेस्ट है तो वही देगा, दूसरा नहीं देगा, कंफ्यूजन खत्म। और इससे क्या होगा, इंक्रीज कॉम्प्लायंस। अब पेशेंट को भी पता है कि हाँ चीजें एक तार आती हैं, चीजें बार बार बदल नहीं रही हैं, एक जैसी आ रही है, तो वो कॉम्प्लायंस है, मतलब उससे क्या करता है, उनका अनुपालन करने में भी उसको आसानी रहती है। मोस्ट इफेक्टिव ट्रीटमेंट, इसकी हेल्प से हम लोग सबसे ज्यादा इफेक्टिव ट्रीटमेंट दे पाते हैं। Improve the availability of drug, अब हमको पता है, ठीक है ना, कि ये ट्रीटमेंट में ये वाला ड्रग सबसे बेस्ट प्रीफर किया जाएगा, तो ड्रग्स की अवेलेबिलिटी बनी रहती है कि हाँ ये ड्रग तो होना ही चाहिए। It provide cost effective and optimal therapy, है ना, क्योंकि जो इसमें थेरेपी लिखी जाती है वो कॉस्ट इफेक्टिव भी होती है और सबसे बेस्ट होती है, तो ऑप्टिमल थेरेपी और कॉस्ट इफेक्टिव थेरेपी मिल पाती है किसी पेशेंट को। बात समझ में आ रही है। हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स, उनको क्या बेनिफिट मिल जाता है? उनको बेनिफिट ये मिल जाता है, gives expert consensus on most effective economical treatment for a specific setting, ठीक है ना, अपना एक एक्सपर्ट कंसेंसस है ना, एक सहमति होती है on most effective economical treatment for specific setting. किसी स्पेसिफिक सेटिंग में यानी कि हालात में सबसे बेस्ट और इकोनॉमिकल ट्रीटमेंट ये लोग दे पाते हैं किसी पेशेंट को, ठीक है। Provider can concentrate on correct diagnosis, वो लोग करेक्ट डायग्नोसिस पे कंसंट्रेट कर पाते हैं, तरीका लिखा हुआ उसमें। Provide a standard to assess quality care, है ना, उसमें एक स्टैंडर्ड है, एक स्टैंडर्डाइजेशन प्रोवाइड करवाते हैं जिससे कि वो आकलन कर सके क्वालिटी ऑफ केयर को, जो क्वालिटी केयर जो दी जा रही है पेशेंट को वो क्वालिटी वाइज अच्छी है या नहीं है। Provide a simple basis for monitoring and supervision, इसकी हेल्प से हम लोग इजीली क्या कर सकते हैं, हेल्थ केयर जो पेशेंट को दिया जा रहा है, फार्मास्यूटिकल केयर दिया जा रहा है, उसको हम इजीली मॉनिटर कर सकते हैं और उसके ऊपर सुपरवाइज यानी कि उसकी देखरेख कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास एक लिमिटेड चीजें हैं लिखी हुई है कि इसी के अंतर्गत रहना है, किसी खास बीमारी के लिए इससे बाहर हमें नहीं जाना है।
अब to for supply management staff, जो स्टाफ दवाइयों की सप्लाई है ना वो सब करता है, उनको क्या बेनिफिट मिलने वाला। अब उनको दो चीजें पता है कि ये डिजीज में यही दवाई प्रिस्क्राइब करेंगे डॉक्टर साहब, है ना, तो इस दवाई की तो पूर्ति होनी ही चाहिए। तो कहीं ना कहीं एक आइडिया लग जाता है पहले से कि ये दवाई सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाली है। तो जो सप्लाई मैनेजमेंट स्टाफ है उनको भी आइडिया रहता है कि अच्छा हाँ ये दवाई का इस्तेमाल सबसे ज्यादा होने वाला है, तो इसकी पूर्ति करनी है, तो इसका स्टोरेज वगैरह अच्छे से करते हैं वो लोग। There should be sufficient quantities of drug available for the most commonly related problem. अब उसमें पता है कि सबसे ज्यादा कॉमनली प्रॉब्लम कौन सी है, उसमें कौन सी दवा देने वाली है, तो उसका जो ड्रग की सप्लाई है वो पर्याप्त मात्रा में मौजूद रहती है। Facilitate pre packaging of course of therapy. अब हमें पता है कि अगर मान लो किसी को जुकाम है तो तीन चार दवाइयां मिला करके ही दी जाएंगी, ऐसा लिखा हुआ है stg में, है ना, स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट गाइडलाइन में डॉक्टर साहब यही चलाएंगे। तो पहले से प्री पैक करके रखते हैं चार चार की पैकिंग को। कोई आएगा पेशेंट खटाक से दे दिया, बार बार ये नहीं कि एक इससे निकाला, एक इससे निकाला, एक इससे निकाला, बार बार अपना टाइम खर्च नहीं करना है, ठीक है। Okay, drug demand more predictable, so forecasting more reliable. अब हमको एक आइडिया रहता है कि अच्छा ये, ये बीमारी है, इसके लगभग सौ पेशेंट आएंगे, ड्रग तो उतनी ड्रग की डिमांड होने वाली है, तो हम फोरकास्टिंग करने में सहूलियत रहती है, अच्छा सौ पेशेंट आएंगे तो इतनी दवाइयाँ जाएंगे तो इतने माल हमें मंगाना है। तो ड्रग की डिमांड बहुत ज़्यादा प्रेडिक्टेबल हो जाती है, हम उसको समझ सकते हैं इतना होना होना है, और उसकी फोरकास्टिंग करना मतलब उसको भविष्य के लिए हमें तैयार रहना कितनी दवाई हमें मंगवानी है, वो आसान हो जाता है हमारे लिए। फॉर हेल्थ पॉलिसी मेकर, इनके लिए क्या बेनिफिट है? Provide a method to control cost by using drug fund more efficiently. जो हेल्थ पॉलिसी मेकर होते हैं वो लोग क्या करते हैं, provide a method to control cost by using drug funds more efficiently, है ना। ड्रग फंड, अब हमको पता है कि कौन सी दवाइयां इस्तेमाल होने वाली है, तो कितना फंड किस दवाई को देना है वो हमारे लिए काफी आसान हो जाता है। Serve as the basis to assess and compare quality of care, वही सेम चीज क्या है कि एसेस करना, आकलन करना, ठीक है ना, क्वालिटी ऑफ केयर को कंपेयर करना काफी आसान हो जाता है। Development and implementation of single set of standard treatments can be a vehicle for integrating special program at the primary health care facility. अब इसमें एक और चीज की आसानी हो जाती है, डेवलपमेंट एंड इंप्लीमेंटेशन, हमको डेवलप करना और इंप्लीमेंट करना है single set of standard treatment. एक स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट का सेट हमने तैयार कर दिया कि ये ट्रीटमेंट का तरीका है, और इसको हम लोग क्या करते हैं एज ए व्हीकल, एक व्हीकल की तरह समझ लो, एक साधन की तरह इस्तेमाल करते हैं, इंटीग्रेट करते हैं स्पेशल प्रोग्राम। प्रोग्राम कैसे होते हैं, जैसे डायरियल डिजीज कंट्रोल चल रहा है, या एक्यूट रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन कंट्रोल चल रहा है, या ट्यूबरक्लोसिस कंट्रोल प्रोग्राम चल रहा है, तो उन सब में एक सेट बना दिया जाता है, उसी सेट के अकॉर्डिंग फिर क्या है हमारे सारी जो गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग काम होता रहता है। तो यहां पर हमने क्या कर दिया, एक single set of standard treatment को सेट किया और सभी प्रोग्राम में उसको मर्ज कर दिया कि किस तरीके से आप ट्रीटमेंट देंगे या करेंगे। बात समझ में आ रही है? तो ये हेल्थ पॉलिसी मेकर के लिए क्या हो जाता है, फायदा हो जाता है, एक बनाया और सब में लागू कर दिया। क्लियर है?
अब बात आती है की फीचर्स कि आखिरकार key features of the standard treatment, इसके अंदर की फीचर्स क्या है। सबसे पहली चीज जो stg है, standard treatment guideline, इसको सिंपल होना चाहिए, बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं होना चाहिए। Simplicity, the number of health problem is limited, जो हेल्थ की प्रॉब्लम है लिमिटेड है। For each health problem a few key clinical diagnostic criteria are listed, कुछ, अ, डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया सेट कर दिए गए हैं, है ना, limited. Finally drugs and dosage information is clear and concise, अब वो सेट कर दिए गए, उसी के हिसाब से कौन सी ड्रग और डोज दी जाएगी वो सेट कर दी है, है ना। हेल्थ प्रॉब्लम लिमिटेड है, 10-15 टाइप की बीमारियां कॉमन रहती हैं, कौन सी, अ, डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया अप्लाई किया जाएगा, फिर कौन सा ड्रग दिया जाएगा। तो सिंपल, ये बीमारी के लिए ये तरीका अपनाओगे डायग्नोज करने के लिए और ये दवाई दे दोगे, खत्म, सिंपल। क्रेडिबिलिटी, विश्वसनीयता होनी चाहिए, भरोसे लायक होना चाहिए। The treatments are initially developed for patient by the most eminent clinicians. Most eminent मतलब जो बहुत ही ज्यादा एक्सपर्ट क्लिनिशियंस होते हैं उनके द्वारा ये तैयार होता है। Revision based on actual experience will further add to the credibility. अब टाइम टाइम पे क्या होता है, रिवीजन रिवाइज होता रहता है। जो stg बन गई है उनका रिवीजन होता रहता है कि 5 साल पहले या जो पहले हमने बनाई है अब कुछ नई चीज तो नहीं लानी है। तो ये जो एक्सपर्ट्स होते हैं ये अपनी नॉलेज बेस पर ये stg तैयार होती है। अभी देखेंगे उसमें बहुत सारे एक्सपर्ट्स होते हैं, ठीक है ना, तो क्रेडिबल तो होता ही है ये। Same standard for all level, same standard मतलब आप कहीं चले जाएं, एक छोटा क्लिनिक हो, मीडियम साइज हॉस्पिटल हो या बड़े साइज का हॉस्पिटल हो, तरीका जो stg का होगा सब में सेम तरीके से फॉलो होगा, ठीक है ना। The first choice of treatment of patient depend on the patient's diagnosis and condition. जो ट्रीटमेंट की चॉइस है वो डिपेंड करेगी पेशेंट के डायग्नोसिस और कंडीशन पे हर जगह। Doctors and other health care provider can use the same standard treatment if patient attend a primary level, secondary level और टर्शरी लेवल हॉस्पिटल, है ना। डॉक्टर और हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स हैं वो एक ही तरह का सेम ट्रीटमेंट स्टैंडर्ड को फॉलो करेंगे, चाहे पेशेंट वो कहां पहुंच जाए, प्राइमरी लेवल पे चला जाए, चाहे सेकेंडरी लेवल पे चला जाए या टर्शरी लेवल पे चला जाए अपना इलाज कराने के लिए, ठीक है। With a common condition and the treatment will be exactly the same. अगर कंडीशन कॉमन है तो किसी भी लेवल पे जाएगा सेम ट्रीटमेंट दिया जाएगा, सेम जो stg में मेंशन है, है ना। तो ये इसकी क्या है, की फीचर्स हैं, some, uh, same standards for all level, है ना। तो पहला क्या हो गया, stg का की फीचर में सिंपल होना चाहिए, विश्वसनीय होना चाहिए, है ना, हर एक जगह पे एक ही तरीके से लागू होना चाहिए। Drug supply based on standards, the standard treatment guideline must match with the supply of drug. जो ड्रग की सप्लाई हो रही है पीछे से आ रही है और जो ट्रीटमेंट गाइडलाइन ये आपस में क्या करनी चाहिए, मैच करनी चाहिए, है ना, कि जो गाइडलाइन लिखी हुई है उसी के हिसाब से सप्लाई आ रही है कि नहीं आ रही है। प्री सर्विस ट्रेनिंग, अब यहां पर क्या कर देना है, standard treatment manuals are introduced and distributed during the pre service training. Service से पहले सबकी ट्रेनिंग होती है, डॉक्टर हो, नर्स हो, कोई भी हो, उसी टाइम पर इसको stg को लागू कर देना चाहिए उनके ऊपर, ताकि वो stg को समझे और लर्न कर सके और अप्लाई कर सके ड्यूरिंग जब सर्विस में वो लोग आ जाए। रेगुलर अपडेट जरूरी है, टाइम टाइम पे चीजें बदलती रहती हैं, नई मेडिसिन आती रहती हैं, तरीके बदलते रहते हैं।
तो अपडेट जरूरी है। A change और alternation in the therapeutic preferences, uh, preferences are incorporated and updated, उनमें लागू होते रहना चाहिए और अपडेट होना चाहिए। The standard should be revised to reflect current recommendation, time time पर उसे रिवाइज होते रहना चाहिए जिससे कि जो करंट लेटेस्ट रिकमेंडेशन है वो वहाँ पर आ सके और जो स्टाफ है नर्सिंग डॉक्टर्स वगैरह वो उसको अप्लाई कर सके। पॉकेट मैनुअल, इसको छोटा सा होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए कि आदमी इसे जेब में लेके घूम सके, क्योंकि कहीं पे भी जा रहा है तो उसको क्या है कैरी करना आसान होना चाहिए, है ना, ताकि उसको कहीं पे भी है, मान लो बड़ा सा हॉस्पिटल ही है और कोई पेशेंट को कहीं और देखने जा रहा है, कोई चीज़ देखनी है, ये थोड़ा बार बार अपने केबिन में जाएगा, तो उसके पास में होना चाहिए, देखना चाहे तो देख सकता है, ठीक है ना। तो pocket manual, the standard treatments are published as small durable pocket manuals, ठीक है, which make them convenient to carry and use, है ना, छोटा होना चाहिए और ड्यूरेबल होना चाहिए, ऐसा नहीं कि जेब में रखो फट जाए, लंबे समय तक टिकाऊ होना चाहिए। तो ये इसके क्या है की फीचर्स है, ठीक है। बात करते हैं अब development of standard treatment guide, कैसे ये डेवलपमेंट होता है, development of standard treatment guidelines, ठीक है। तो कह रहा है standard treatment guidelines also termed as clinical guidelines and clinical protocol. इसको हम लोग क्लिनिकल गाइडलाइन और क्लिनिकल प्रोटोकॉल भी कह सकते हैं। Clinical are component of health service, ठीक है, हेल्थ सर्विस के कंपोनेंट है, पार्ट है। प्रोविजनिंग टू इंश्योर, इसका तो प्रावधान है कि टू इंश्योर, सुनिश्चित करना, evidence based medicine and quality of care. Care में क्वालिटी होनी चाहिए और एविडेंस बेस्ड मेडिसिन को ये सुनिश्चित करता है। तो कहीं ना कहीं जब ये गाइडलाइन तैयार की जाती है तो एविडेंस बेस्ड तो तैयार की जाती है। और जब एविडेंस बेस्ड तैयार की जाएँगी गाइडलाइन तो ऑब्वियस सी बात है एविडेंस बेस्ड मेडिसिन की प्रैक्टिस चल रही है यहाँ पे। फिर लिंकअप हो गया दोनों का। आगे आते हैं अंडरस्टैंडिंग इट्स इंपॉर्टेंस, इसकी इंपॉर्टेंस को समझते हुए ministry of health and family welfare commission the task force. Ministry of health और फैमिली वेलफेयर ने एक टास्क फोर्स बनाई on standard treatment guideline which comprised of, वो टास्क फोर्स जो बनाई है, यानी कि जिसमें वो, अ, जिस, अ, जो लोग काम करेंगे उसको टास्क फोर्स बोल दिया है। उसके अंदर एमिनेंट क्लिनिशियंस, पूरे देश में से जो सबसे वो कहते हैं ना एमिनेंट मतलब प्रख्यात, बहुत ज्यादा पॉपुलर जो क्लिनिशियंस होते हैं, and representations from important stakeholder और रिप्रेजेंटेशंस, स्टेक होल्डर मतलब जिन जिन लोगों का उसके अंदर रोल होने वाला है, किस किस का रोल होने वाला है, जैसे कि Indian council of medical research ICMR, director general of health service DGHS, federation of Indian chamber of commerce है ना, इकोनॉमी, दवा का सस्ता महँगा होना, ठीक है, industry, civil society organisation and academic institutions, ये सब लोग यहाँ से आकर के इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है ना।
तो एमिनेंट क्लिनिशियंस और यहां से मेंबर्स चूज किए जाते हैं टास्क फोर्स के अंदर, जो कि गाइडलाइन को बनाने में हेल्प करेंगे। फिर बात करते हैं national health system resource centre, ठीक है, NHSRC was designated as a secretariat for this task force. उसको सेक्रेटेरिएट बना दिया, हेड बना दिया एनएच, एनएचएसआरसी को सेक्रेटेरिएट बना दिया है, एक तरह से काम करने की जगह बना दी है इस टास्क फोर्स की। ये टास्क फोर्स यहां पर आके काम करेंगे और रिपोर्ट करेंगे। The objective of this task force was to compare and review the, इसका मेन काम क्या, ऑब्जेक्टिव क्या है इस टास्क फोर्स का, कंपेयर करना एंड रिव्यू करना। The existing standards of treatment guideline as well as the identify, जो चल रही है गाइडलाइन उनको क्या करना, रिव्यू करना, जांचना, और साथ साथ में आइडेंटिफाई करना, ढूंढना प्रोसीजर्स को, ऐसे प्रोसीजर या कंडीशन को where fresh development of standard treatment guidelines are required, और ऐसी चीजें ढूंढना जहां पर ऐसा तो नहीं कि नई चीज लेके लागू करने की जरूरत है, तो जो पुरानी चल रही है उनको कंपेयर करना और रिव्यू करना, और जहां जरूरत है नई प्रोसीजर को कंडीशन लाने की, फ्रेश डेवलपमेंट करने की, वो ला करके उसके अंदर फिर वो अमेंड करती है, ठीक है ना। तो बात समझ में आ रही है। तो ये सारी कहानी है किसकी, टास्क फोर्स की। अभी चल रहे हैं, कहानी खत्म नहीं हुई है अभी। अब प्रोसेस की बात कर लेते हैं कि आखिरकार प्रोसेस कैसी होती है ये, ठीक है ना। तो प्रोसेस में क्या रहेगा, STG राइटिंग ग्रुप, लिखने का काम। तो यहां पर क्या है, task force decided to work on limited number of guidelines. Task force decide करती है कि लिमिटेड नंबर ऑफ गाइडलाइंस पर ही क्या करेगी, काम करेगी पहले फेज में, है ना। फर्स्ट फेज में लिमिटेड नंबर ऑफ गाइडलाइंस पर काम करती है ये, ओके, ठीक है। तो क्या हो रहा है, task force decided to work on limited number of guidelines, decide करती है लिमिटेड नंबर ऑफ गाइडलाइंस पर काम करने के लिए इन पहले फर्स्ट फेज के अंदर। टेन क्लिनिकल स्पेशलिटी सब ग्रुप, दस क्लिनिकल स्पेशली, स्पेशलिटी सब ग्रुप, दस ग्रुप बनाए जाते हैं, वर फॉर्म, दस ग्रुप बनते हैं, सोचो दस ग्रुप बनते हैं जो कि क्लिनिकली स्पेशलिस्ट है, ठीक है। With each group initially to focus on one disease condition, सारे के सारे ग्रुप मिलकर एक ही डिजीज के ऊपर फोकस करेंगे, ठीक है। To make guideline group multidisciplinary, each group was directed to recruit members, ठीक है ना। अब गाइडलाइन बनाने के लिए जो ग्रुप है वो क्या कर सकता है, मल्टी डिसिप्लिनरी, अलग अलग जो डिपार्टमेंट है वहां से लोगों को क्या कर सकता है, रिक्रूट कर सकता है, from diverse background apart from domain expert. जो मेन फील्ड का एक्सपर्ट है वहां से भी ले सकता है और अलग अलग फील्ड से लेता है, क्योंकि अलग अलग फील्ड के लोगों से क्या है, अलग अलग आइडियाज मिलते हैं। अब इसमें कौन कौन इंक्लूड है, हेल्थ वर्कर जैसे कि नर्सिंग, पैरामेडिकल, रिहेबिलेशन, है ना। अब रिहेबिलेशन का मतलब क्या होता है, जो नशेड़ी गंजेड़ी होते हैं या फिर जो लोग ट्रॉमा से निकल के बाहर आते हैं उनको वापस पेशेंट को रिहेबिलेट करते हैं, ऐसी जगह है, ठीक है। Physician, private practitioners, private practitioners भी लिए जाते हैं, primary care doctors, public health या health system experts, methodology experts, कौन सी तरीका अपनाएंगे, मेथोडोलॉजी एक्सपर्ट्स भी चाहिए होते हैं, एंड पेशेंट, पेशेंट को भी इंक्लूड किया जाता है, और पेशेंट्स राइट ऑर्गेनाइजेशन, ऐसी संस्था जो पेशेंट्स के राइट का ध्यान रखती है। तो इस तरीके से यहां से ये सारे मेंबर्स क्या कर-, किए जाते हैं, लिए जाते हैं, ताकि हम लोग क्या कर सकें, जब पॉलिसी बनाएं तो उसमें कोई कसर ना रह जाए, ठीक है। In each the senior most expert was usually designated as facilitator. हर एक ग्रुप में जो सबसे सीनियर मोस्ट होगा उसको हम लोग क्या करते हैं, करता धरता, यानी कि हेड बना देते हैं उसका। Writing group member were trained for guideline development. जो र-, ये जो ग्रुप मेंबर डिसाइड किए हैं इनको ट्रेन किया जाता है। अब कैसे ट्रेन किया जाता है आओ समझे, ठीक है। Development methodology in 2 days workshop, 2 दिन की वर्कशॉप होती है, 2 दिन का काम चलता है, with technical support of National Institute for Health and Care Excellence NICE, UK की संस्था है जो, ठीक है ना। यहां से इनको 2 दिन की वर्कशॉप मिलती है, ट्रेनिंग मिलती है कि कैसे गाइडलाइन लिखी जाती है और क्या-क्या तुमको पॉइंट समझने हैं, देखने हैं, किनको कंसिडर करना वगैरह वगैरह सारी चीजें, ठीक है ना। तो नाइस, नाइस हेल्प करती है stg के लिए। अब क्या है, each sub group was allocated some financial resources, हर एक ग्रुप को कुछ फाइनेंशियल रिसोर्स, पैसा वगैरह दिया जाता है एनएचएसआरसी की तरफ से for conducting sub group meeting and covering other incidental cost, है ना, ताकि भाई बहुत सारा काम होता है, आना जाना होता है, कहीं आना जाना है या मीटिंग करनी है तो अरेंजमेंट करने होते हैं, तो थोड़ा बहुत पैसा इनको अरेंज कर दिया जाता है। आगे आते हैं, पहला काम हो गया, राइटिंग ग्रुप हमारा तैयार हो गया, ठीक है, मेंबर वगैरह सारे ले लिए हम लोगों ने। अब टॉपिक का सिलेक्शन होगा। Each sub group was requested to propose 5 disease condition, हर एक ग्रुप को कहा जाएगा ये पांच पांच डिजीज बताओ, of their respective clinical speciality, आप जिस जिस फील्ड से हैं, है ना, ऊपर लिए देखा था हम लोगों ने, अलग अलग लिए गए थे, तो जिस फील्ड से उसके हिसाब से आप 5 बीमारियां बताइए। These disease conditions were prioritise. उसके बाद जब पांचवा डिजीज आ गए, मान लो 10 ग्रुप है तो 50 बीमारियों के आ जाते हैं नाम। अब हम लोग क्या करते हैं, प्रायोरिटाइज करते हैं कि कौन इस 50 में से 5 या 10 जो है बहुत ज्यादा जरूरी है। On a criteria based on burden of disease, किस क्राइटेरिया पर बेस्ड होता है कि डिजीज सबसे ज्यादा कौन सी है, non availability of Indian guideline, किस डिजीज के ऊपर गाइडलाइन नहीं है, एंड पॉलिसी इंपॉर्टेंस, किसके ऊपर ज्यादा इंपॉर्टेंस दी जानी चाहिए। इन सबको देखते हुए हम लोग क्या करते हैं, डिजीज को छांट लेते हैं कि ये डिजीज ज्यादा जरूरी है। The disease condition on which Ministry of Health and Family Welfare already have issued guidelines were excluded. ऐसी डिजीज कंडीशन जिनके ऊपर पहले से गाइडलाइन है उसको हटा दिया जाता है, एक्सक्लूड कर दिया जाता है। Total 14 disease condition were selected, यानी कि उनमें से केवल 14 सिलेक्ट की जाती हैं फॉर द फर्स्ट फेज, पहले फेज के लिए। क्लियर है? नाउ गाइडलाइन डेवलपमेंट, अब क्या है, गाइडलाइन बना दी जाएंगी।
Guidelines were developed using the agreed hybrid methodology. ठीक है, अब ये क्या होती है वहां पे नहीं जाएंगे। हाइब्रिड मेथोडोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए हम लोग डेवलप करते हैं गाइडलाइन को। Scope of guideline was defined before starting the search for guidelines. Scope decide किया जाता है गाइडलाइन का कि क्या स्कोप है, इससे पहले कि हम गाइडलाइन को सर्च करें। अब गाइडलाइन को सर्च करना मतलब ढूंढना, बनाना। As a strategy reputed repositories, repositories होती है एक तरह से भंडार या खजाना। रेप्यूटेड जानी मानी जो रिपोजिटरीज हैं ऑफ गाइडलाइन, ऑलरेडी बहुत सी डेवलप्ड कंट्रीज की गाइडलाइन बनी हुई है, ठीक है ना। तो हम लोग वहां से पहले सर्च करते हैं कि इस डिजीज के लिए क्या गाइडलाइंस हैं, such as national guideline clearing house and NICE, है ना, नाइस का भी हमने जिक्र कर लिया। वर सर्च्ड, इनको सर्च किया जाता है for existing guideline as these have been already screen for quality. इनका तो ऑलरेडी स्क्रीन किया हुआ कि यहाँ पे क्वालिटी मेंटेन है, ठीक है। तो हम पहले देखते हैं कि जो डिजीज हम देख रहे हैं यहाँ पर मौजूद है, तो यहाँ पर क्या गाइडलाइंस हैं। और अगर for guideline from other sources, अगर इसके अलावा किसी और सोर्स से हमको गाइडलाइन को स्क्रीन करना है, लेना है, तो क्या करेंगे हम लोग, पहले उसको एग्री टू के तहत, एग्री टू टूल है ना, उसके तहत हम पहले उसको स्क्रीन करेंगे कि रिलायबल है या नहीं है, ठीक है। ये एग्री टू टूल एक टूल होता है जो कि हम लोग इसी में गाइडलाइन बनाने में हेल्प करता है, स्क्रीनिंग करने में हेल्प करता है, ठीक है। Was done before considering them for adoption और एडेप्शन, है ना, यानी कि बनाने के लिए या नया लेने के लिए, अमेंड करने के लिए, ठीक है। अडॉप्ट होता है ना किसी को ले लेना, और अडेप्ट करना ढाल लेना, है ना, उसी हिसाब से अडॉप्शन और एडेप्शन। तो एग्री टू टूल का इस्तेमाल किया जाएगा अगर ये दोनों इस्तेमाल नहीं हो रहे हैं तो। इस तरीके से गाइडलाइन क्या होगी, फाइनली हमारे पास आ जाती है। क्लियर है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग फोर्थ नंबर पे। अब जब गाइडलाइन आ गई है, अब तो उसको हम लोग क्या करेंगे, डॉक्यूमेंटेशन कर देंगे, लिख लिखा करके अपना प्रॉपर काम खत्म करेंगे। तो क्या बोल रहा है, once the recommendation was were finalised following documents were developed. एक बार रिकमेंडेशन आ गया, उसके बाद ये फाइनल, अ, डॉक्यूमेंट तैयार कर दिए जाते हैं। पहला डॉक्यूमेंट में क्या होगा, फुल बैकग्राउंड डॉक्यूमेंट। इसमें क्या होगा, contains the detailed recommendation along with reference to source. Detailed recommendations होती है डिजीज को लेकर के, और रेफरेंस सोर्स क्या लिया हुआ उसका जिक्र रहता है। Document also describe the process of development, उसमें यह भी लिखा जाता है कि हमने किस तरीके से उसे डेवलप किया है, ठीक है। डिटेल ऑफ राइटिंग ग्रुप, पूरा ग्रुप के मेंबर्स के बारे में डिटेल रहती है, and decision taken on specific recommendation, ठीक है ना। तो पूरे ग्रुप के मेंबर के बारे में बातें रहती हैं, डिसीजन कैसे लिया गया है, कहां से रेफरेंस लिया गया है, वो सारी चीजें यहाँ पे लिखी रहती हैं। दूसरा क्या रहता है, क्विक रेफरेंस गाइड। अब a concise version of full document consist of, एक कंसाइज छोटा वर्जन बनाया जाता है पूरे डॉक्यूमेंट का, इसके अंदर की recommendations and clinical pathway, main recommendations क्या है किसी डिजीज के लिए और क्या क्लिनिकल पाथवे फॉलो किया जाएगा, जिसमें हम टारगेट करते हैं फ्रंट लाइन क्लिनिशियन, जो लोग भाई फॉलो करते हैं, डॉक्टर्स होते हैं वही तो इसको अप्लाई करेंगे, उनके लिए कंसाइज वर्जन बनाया जाता है, ठीक है ना। Apart from these implementation tools such as quality standards, इसके अलावा इंप्लीमेंटेशन टूल्स सच एज, हमें इंप्लीमेंट करना है, लागू करना है, quality standards, patient information sheet, formulary, ये सब चीजों को भी क्या किया जाता है, डेवलप किया जाता है with, uh, for each set of guideline. हर एक सेट ऑफ गाइडलाइन के साथ quality standards, patient information sheet और फॉर्मुलरी, इनको भी हम लोग क्या करते हैं, तैयार करते हैं। तो यहाँ तक क्या हो गया, हमारा सारा काम हो गया, डॉक्यूमेंटेशन हो गया, सब कुछ हो गया। अब डॉक्यूमेंट तो हो गया, एक काम पार्ट खत्म हुआ, उनका काम खत्म, अब रिव्यू भी तो करना है। देखा, एक ने काम किया, अब चेक भी करना दोबारा, वो दूसरी टीम करती है कि क्या जो गाइडलाइन बनी है वो सही है। तो देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, रिव्यू प्रोसेस आ गया हमारे पास। All the documents went through three tier review process, तीन स्टेप में रिव्यू होता है इनका। First internal review was done, जो इंटरनल खुद का ही था अंदर का, ठीक है ना, वहीं से जो अपनी खुद की टीम थी अंदर की, वो इसको रिव्यू करेगी by designated internal harmonisation group, ठीक है ना। एक इंटरनल हार्मोनाइजेशन ग्रुप होता है, वो ऑलरेडी इंटर पहले बनाया होता है, तो जो बनाया है पहले वही उसको क्या करेगा, रिव्यू करेगा। This group reviewed the document for consistency and adherence to agreed methodology. वो चेक करती है क्या ये कंसिस्टेंस है और अकॉर्डिंगली बना हुआ है जो मेथड, जो हमारे मेथोडोलॉजी है उनके हिसाब से कि नहीं। अब once the internal review suggestion were incorporated, एक बार जब इंटरनल सजेशन हो गया, रिव्यू हो गया, document were submitted to DGHS, ठीक है ना, director general of health service for external review. अब मेन जो डिपार्टमेंट था वहाँ से निकल के दूसरे डिपार्टमेंट में चला गया। Who in turn appointed prominent expert. अब ये अपॉइंट करती है प्रोमिनेंट, जो काफी, अ, पॉपुलर और फेमस एक्सपर्ट्स हैं, है ना, for external review of the document, ताकि वो लोग डॉक्यूमेंट का रिव्यू कर सके। फाइनली जब यहाँ से हो जाएगा, document were uploaded on ministry of health and family welfare. अब इन दो के बाद फाइनली उसको अपलोड कर दिया जाता है इन दो वेबसाइट पर, MO ministry of health and family welfare and national health mission की वेबसाइट पर, for 1 month for open consultation and comments from public. अब उसको डाल दिया जाता है, ठीक है, वहाँ से पब्लिक उसको देखती है, पढ़ती है क्या है। पब्लिक का मतलब उसमें डॉक्टर्स जो पूरे ऑल ओवर द इंडिया है अपने, वो सब देखेंगे, समझेंगे उसे, और जो कमेंट्स है अपने वो डालेंगे। उसके बाद कोई अमेंड करना होगा तो करेंगे, अदरवाइज फिर finally revise document were submitted to, uh, MOHFW for final approval and commissioning, है ना। अब फाइनल जब यहाँ से ये वाला स्टेप भी खत्म हो जाएगा, फिर इसे फाइनल क्या कर दिया जाता है, अप्रूव करके निकाल दिया जाएगा, ठीक है ना, पब्लिश कर दिया जाता है। बात समझ में आई? अब देख लो कितनी बड़ी प्रोसेस है। अब डिसएडवांटेज देखा जाए, वैसे तो अच्छी चीज है, हर चीज के डिसएडवांटेज देखा जाए तो यहाँ पे जैसे एक डिस-, आ, डिसएडवांटेज लिखा हुआ है, it is difficult, lengthy and time taking. Obviously बात है, जो चीज अच्छी होती है ना उसमें टाइम टेकिंग तो लगता है, तो कहीं ना कहीं डिसएडवांटेज है, बहुत लंबा प्रोसेस हो जाता है। रेगुलर अपडेशन चाहिए होता है, ये भी एक दिक्कत है, हर छह महीने साल भर बाद चीजें बदलती जा रही हैं।
अगर it loses reliability if not updated, अगर अपडेट नहीं हुआ है तो इसकी जो विश्वसनीयता है वो खत्म हो जाती है, फिर इसको भरोसा नहीं कर सकते हम लोग। It should be brief and small enough to carry easily, इसको छोटा करना है, बस ये बड़ी दिक्कत है, इतना बड़ा था उसको छोटा करके करना है ताकि हम लोग हर जगह कैरी कर सके। तो छोटा करने में जाहिर सी बात है काफ़ी सारी चीज़ें हमको हटानी पड़ती हैं, मेन मेन पॉइंट पे फोकस करना पड़ता है। तो ये कुछ डिसएडवांटेज है इसके, not so important but yes है तो है। तो ये था हमारे पास पूरा क्या, ठीक है ना, आज के लेक्चर के बारे में स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट गाइडलाइन। और अब हम लोग जान लेते हैं अपने स्टैंडर्ड गाइडलाइन किसके, mind nurture ऐप के बारे में, है ना। mind nurture ऐप अपने चैनल का जो है वो लॉन्च हो चुका है प्ले स्टोर पर, और वहाँ से तुम लोग d pharma की पढ़ाई और एग्जिट एग्जाम की पढ़ाई घर बैठ के बड़े आराम से, घर बैठ के मतलब जिनको प्रॉब्लम आती है बड़े आराम से इसको कर सकते हो, सारी चीज़ें उसमें अवेलेबल है। आओ जानते हैं ऐप के बारे में कुछ बातें। तो आओ जानते हैं अपने mind nurture ऐप के बारे में। तो यस, हमारे चैनल का जो नाम है mind nurture, उसी के नाम से अब ऐप आ चुका है जो कि गूगल के प्ले स्टोर पे मौजूद है, ठीक है। लेक्चर के लिंक में भी उसका डिस्क्रिप्शन दे रखा है, और चाहो तो डायरेक्ट कहां प्ले स्टोर पे जाकर के उसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। अब देखो यूट्यूब पर लेक्चर्स एंड नोट्स यूट्यूब पर भी अवेलेबल है फ्री ऑफ कॉस्ट, है ना। जब मैं पहले से ही पढ़ा रहा था ये, तो मैंने बच्चों से प्रॉमिस किया था कि लेक्चर और नोट्स जैसे डाल रहा हूं मैं यूट्यूब पर ठीक वैसे डालता रहूंगा, कोई चेंज नहीं आएगा। जितने लेक्चर मेरे ऐप में होंगे, जितने नोट्स मेरे ऐप में होंगे, उतने लेक्चर और नोट्स आपको यूट्यूब पर भी मिलेगा। बट क्या चीज आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगी, वो चीज है वन मार्क्स क्वेश्चन की प्रैक्टिस, जो वन मार्क्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, ठीक है ना। वन मार्क्स क्वेश्चन में बेसिकली तुम्हारे पास क्या आते हैं, एमसीक्यू और फिल इन द ब्लैंक्स, ठीक है ना। ये तुम्हारे अब नए जो पैटर्न है उसमें नया एग्जाम पैटर्न है, ठीक है ना, उसमें एमसीक्यू और फिल इन द ब्लैंक्स आ रहे हैं, दोनों मिलाकर के दस नंबर के ये आते हैं, दस नंबर के ये आते हैं, ठीक है। प्लस टू मार्क्स क्वेश्चन, यानी कि आप इतना सारा पढ़ेंगे, यहां वो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दूंगा मैं two marks, three marks, five marks की, अगर केवल आप उतना ही पढ़ लेंगे तो पास तो गारंटी हो जाएंगे, ठीक है। और हाँ, जब डिटेल नॉलेज चाहिए होगी, ठीक है, तो उसके लिए पूरा लेक्चर पढ़ेंगे भी और समझेंगे भी आप लोग, मैं तो पढ़ा ही रहा हूं, ठीक है। और जिस बच्चे को केवल पास होना है वो केवल मेरा क्या करेगा, इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेगा। लाइव क्लास होगी। अब मान लो मैं ये यूट्यूब पर लेक्चर को पढ़ा दिया है, अब वो कहीं कुछ तुम्हारा डाउट फंस गया है, ठीक है, तो वो कैसे कवर होगा वो, तो उसके लिए क्या होगा, लाइव क्लास होंगी। डाउट्स के लिए मैं आया करूंगा लाइव क्लास, जो कि अभी स्टार्ट ऑलरेडी हो चुकी है, बच्चे डाउट्स पूछ रहे हैं और क्लास चल रही है। सबसे बच्चा बच्चों बड़ी चीज जो होने वाली है एमसीक्यू टेस्ट की प्रैक्टिस। ये तो चलो एक बार को ठीक है, एमसीक्यू क्वेश्चंस, एमसीक्यू क्वेश्चंस की इतनी सारी प्रैक्टिस होने वाली है। हर लेक्चर से पंद्रह बीस क्वेश्चन, फिर पूरे चैप्टर से मिला करके सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन हो जाया करेंगे, जो कि तुम्हारे d pharm और सबसे इंपॉर्टेंट एग्जिट एग्जाम के ऊपर बेस्ड होने वाले हैं एमसीक्यू क्वेश्चन। अब देखो समस्या क्या है, ये एमसीक्यू क्वेश्चंस का टेस्ट हम लोग कहां नहीं ले सकते, यूट्यूब पर नहीं ले सकते। अब यूट्यूब पे क्या होगा मैं बताता हूं। ऐसे मैं चल रहा हूं, क्वेश्चन लिखा होगा, चार ऑप्शन लिखे होगा, मैं बोलूंगा बच्चों ये क्वेश्चन है, ये चार ऑप्शन है, इसका आंसर ये है। मजा नहीं आएगा ऐसे, ठीक है ना। मजा कैसे आएगा, क्वेश्चन सामने होगा, तुम पढ़ोगे और तुम आंसर क्लिक करोगे, पढ़ करके सोच करके, वो मजा आएगा, उससे प्रैक्टिस होती है असली, ठीक है ना। तो ये सबसे बड़ा पार्ट आपको मिलने वाला है। फिल इन द ब्लैंक्स के बारे में बात कर ही चुका हूं। Routine test for D pharm and exit exam, only 40% marks चाहिए, सबको पता है, 100 में से सबको कितना चाहिए, 40 नंबर में पास हो जाओगे, ठीक है ना। तो रूटीन टेस्ट, रूटीन टेस्ट का क्या मतलब है, मान लो चैप्टर 1 किसी सब्जेक्ट का खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर चैप्टर 2 खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर कंबाइंड टेस्ट होगा एक, किसका, chapter number 1 plus chapter number 2 का, फिर चैप्टर 3 मान लो खत्म हो गया, फिर उसके बाद एक कंबाइंड टेस्ट होगा 1 प्लस 2 प्लस 3, इस तरह से चलता रहेगा चलता रहेगा। एक टाइम वो आएगा 1 प्लस 2 प्लस 3, मान लो 13 चैप्टर है तो कंबाइंड टेस्ट हो रहे हैं। ये जो टेस्ट अगर बच्चा कोई मन से देता है, बहुत अच्छे मन से, तो मोर देन 95% उसका कहीं नहीं गया। और अगर बेमन से भी दे रहा है 20-30% तैयारी करके भी, तो 40% यानी कि 40 नंबर लाना, फिर उसके लिए फाइनल एग्जाम में बहुत आसान हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात बेटा, जो पढ़ाई होगी ना हमारा, इस एग्जाम को टारगेट करके होगी, ठीक है ना। जो सब्जेक्ट तुम्हारे एग्जिट एग्जाम में आएंगे उसको टारगेट करके पढ़ाई होगी, यानी कि जब थ्योरी पढ़ोगे या क्वेश्चन अच्छे से कर ले जाओगे तो एमसीक्यू तो बहुत आराम से कर ले जाओगे, और एमसीक्यू जब बहुत आराम से कर ले जाओगे तो एग्जिट एग्जाम बहुत आराम से क्लियर कर ले जाओगे। बात समझ में आ रही है? और फीस बिल्कुल मिनिमल है, ग्यारह सौ रुपए पूरे साल के लिए सभी सब्जेक्ट्स की। फर्स्ट ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट ग्यारह सौ रुपए, सेकेंड ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट फिर से ग्यारह सौ रुपए, यानी कि एक साल की फीस आपकी ग्यारह सौ रुपए पड़ रही है। इस फीस को अगर आप अपनी कॉलेज फीस से कंपेयर करोगे तो ना के बराबर है, महीने का तुम्हारा बानवे रुपए समथिंग पड़ता है जाकर के। इससे सस्ता, चीप और बेस्ट चीज आपको नहीं मिलने वाली है। उसके बाद भी अगर कोई क्वेरी है, कोई चीज समझ में नहीं आ रही है ऐप को लेकर के, ठीक है, या कुछ बच्चों को यह दिक्कत है, नोट्स का लिंक जो डिस्क्रिप्शन में दिया रहता है लेक्चर के, यूट्यूब के सभी लेक्चर, मेरा कोई लेक्चर ऐसा यूट्यूब पे नहीं है जिसमें मैंने नोट्स नहीं दिया है, ठीक है। जिन बच्चों को नहीं पता, डिस्क्रिप्शन से निकालना नहीं आता है, मुझे कॉल कर लें या किसी अपने दोस्तों से पूछ लें, ठीक है। उसके बाद भी कोई दिक्कत है तो बेझिझक बिना हिचकिचाए मुझे कॉल करें, डाउट क्लियर करें इस चीज को लेकर के सर कैसे क्या है, ठीक है, मैं तुम लोगों को वो चीज बता दूंगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई? और सबसे बड़ी चीज, ये सब करने के लिए क्या करना पड़ेगा? यस, रिवीजन। बिना रिवीजन के आप ये सारी चीजें नहीं कर पाओगे, यानी कि पढ़ना पड़ेगा, है ना। तो रिवीजन जरूर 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 करना। मैं हमेशा कहता हूं रिवीजन ही है सिलेक्शन। रिवीजन करोगे तो लाइफ में हर एक चीज में अचीव पा लोगे, हर एक चीज आपको अचीव हो जाएगी, ठीक है ना। तो क्या करते रहो, रिवाइज करते रहो और पढ़ते रहो। All the best.